आइए आज बनाते हैं सुपर टेस्टी और हेल्दी लड्डू की रेसिपी। देखने में जितना अच्छा लग रहा है ना, सच मानिए खाने में भी ये बेहद लाजवाब है। और इसे बना कर आप महीनों तक स्टोर करके रख सकते हैं और जब मन करे आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। तो आइए बनाते हैं इसे। तो इस लड्डू की रेसिपी को बनाने के लिए ना एक पैन गरम करें और उसमें डाल दें एक चम्मच देसी घी। देखिए लड्डू बना रहे हैं ना, तो इसमें आप देसी घी का ही इस्तेमाल करें, रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल ना करें। अच्छे से इसे पैन में फैला लेंगे। उसके बाद इसमें वन फोर्थ कप बारीक किया हुआ बादाम मैंने डाल दिया है। देखिए इसमें ड्राई फ्रूट्स आप अपना मनपसंद कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बस तीन चार मिनट इसे मीडियम फ्लेम पर ना लगातार चलाते हुए भून लेंगे। इतनी देर में क्या है, ये जो बादाम है ना अच्छे से क्रंची हो जाएगा। उसके बाद इसे एक प्लेट में निकाल कर एक साइड रख दें। अब वापस से उसी पैन को मैंने गरम कर लिया है। अब इसमें पाँच से छः चम्मच देसी घी डालेंगे। देखिए मैं आपको इसे ना चम्मच से यानी स्पून से मेजर करके बता रही हूँ ताकि आपको बनाने में बिल्कुल भी दिक्कत ना हो। बस ये छः चम्मच मैंने इसमें घी डाल दिया है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ मक्के का सत्तू। देखिए सत्तू तो आप कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी मेरे पास ये मक्के का सत्तू पड़ा हुआ था तो मैंने सोचा आज इसी से लड्डू बनाया जाए। और सच मानिए इसका जो लड्डू बनकर तैयार हुआ है ना, बेहद लाजवाब लगा खाने में। बस हल्का सा मिक्स करने के बाद ना मैंने इसमें तीन चम्मच देसी घी और डाल दिया है। आप चाहें तो इतना देसी घी एक बार में डाल सकते हैं, लेकिन थोड़ा-थोड़ा करके डालने से क्या है ना, थोड़ा कम या ज़्यादा भी इस्तेमाल हो जाता है। तो बस इसे हम करीब 20 मिनट तक भूनेंगे इसी तरीके से मीडियम फ्लेम पर। देखिए ये सत्तू है, भुना हुआ होता है, उसके बावजूद इसे थोड़ा भूनना ज़रूरी होता है, तभी ये जो लड्डू है ना अच्छा बनकर तैयार होगा। 20 मिनट भूनने के बाद ना इसमें एक चम्मच देसी घी और डाल देंगे। बस इससे ज़्यादा इसमें डालने की ज़रूरत नहीं है। तो आपने देखा मैंने इसमें पूरे 10 चम्मच देसी घी का इस्तेमाल किया है। बस 5 मिनट इसे और चला लेंगे मीडियम फ्लेम पर और अब इसे एक प्लेट में या परात में निकाल कर एक साइड रख लें या आप इसे पंखे के नीचे रख कर अच्छे से ठंडा कर लें। इसे पूरी तरीके से ठंडा करना बहुत ज़रूरी है। देखिए ये एकदम ठंडा हो चुका है। चलिए अब इसमें थोड़ा सा इलायची का पाउडर डाल दें।
एक छोटा चम्मच मैंने इसमें डाल दिया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ गुड़ की खांड। वैसे तो ये मार्केट में आसानी से मिल जाता है, नहीं मिले तो आप चीनी का बूरा यानी कि तगार का इस्तेमाल कर सकते हैं। लड्डू बनाने में इन्हीं सब चीज़ों का इस्तेमाल किया जाता है। कच्चे चीनी का यानी कि ची, पिसी हुई चीनी का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। इसी से ये जो लड्डू है ना अच्छा बनता है। बस अच्छे से मैंने इसे मिक्स कर लिया है। दो कप मैंने ये सत्तू लिया था, एक कप ये गुड़ की खांड ली थी और अब ये जो हमने बादाम को फ्राई करके रखा था ना, उसे डालकर अच्छे से मिक्स कर लें। बस अब इससे छोटा या बड़ा मन चाहा साइज़ का आप लड्डू बनाकर तैयार कर सकते हैं। देखिए, आपको इसे ना बांधने में भी बिल्कुल दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि इसमें जितना हमने घी डाला है ना, एकदम सफिशिएंट है। अगर थोड़ा बहुत दिक्कत होता है तो आप एक चम्मच घी डाल सकते हैं, एक या दो चम्मच जैसी आपकी ज़रूरत हो। बस ये लड्डू बनकर तैयार हो चुका है। आइए आपको मैं एक तोड़ के भी दिखाती हूँ। इस लड्डू को बना करना आप महीनों तक स्टोर करके रख सकते हैं, फ्रिज में रखने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। बहुत हेल्दी लड्डू है, खाने में भी ये बेहद लाजवाब लगता है। तो उम्मीद करती हूँ रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.